सो फ्रेंड्स, कौन सी पोस्ट को आपको इसमें आप पे सिलेक्ट करना है M P C H O vacancies को अप्लाई करने के लिए, क्योंकि यहाँ पे देखिए दो अलग-अलग पोस्ट के नेम्स आपको इसमें यहाँ पे दिए जा रहे हैं। पहला जो पोस्ट कोड है वो देखिए पी ज़ीरो वन है, जिसमें लिखा है community health officer C H O. इसके बाद देखिए लिखा है P zero two certificate in community health C C H. तो दोस्तों यहाँ पे देखिए दो अलग-अलग पोस्ट हैं। इनमें एक पोस्ट ऐसी है जिसमें आपसे सी सी एच का सर्टिफिकेट कोर्स आपसे यहाँ पे मांगा जा रहा है। इनमें एक पोस्ट यहाँ पे ऐसी भी है जिनमें आपसे सी सी एच का सर्टिफिकेट कोर्स आपसे यहाँ पे नहीं मांगा जा रहा। तो आपको इसकी समझ होनी चाहिए। यदि आप लोग पोस्ट को गलत सेलेक्ट कर लेते हैं तो आपके पैसे तो यहाँ पे बर्बाद जाएंगे ही जाएंगे और आपकी मेहनत भी पूरी यहाँ पे बर्बाद यहाँ पे चली जाएगी। दोनों की क्वालिफिकेशन यहाँ पे अलग-अलग है, दोनों में डॉक्यूमेंट्स जो अपलोड होंगे वो भी यहाँ पे अलग-अलग हैं। तो आप सभी लोग सबसे पहले समझ लीजिए कौन सी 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 एच सर्टिफिकेट वाली Vacancy है, कौन सी बिना सी सी एच सर्टिफिकेट वाली Vacancy है। फिर आप लोग जो है ईजीली आप लोग इसके लिए अप्लाई कर देना। तो दोस्तों पूरी जानकारी वीडियो में कवर करेंगे। सबसे पहले आपको वीडियो को लाइक कर देना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एम पी सी एच ओ आगे की कोई भी जानकारी आगे आपसे ना छूटे। वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक करें, हर इन्फॉर्मेशन इसी तरीके से पाते रहें। तो बिल्कुल शुरुआत करते हैं अपने अपडेट को, बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। तो सबसे पहले एक चीज़ यहाँ पे मैं क्लियर करूँगा कि आप लोग ऐसा नहीं कर सकते हैं कि दोनों पोस्ट आप लोग यहाँ पे सिलेक्ट कर लें। कोई भी एक पोस्ट आपको सिलेक्ट करनी है और वो पोस्ट आपको इसमें यहाँ पे सिलेक्ट करनी है जिसकी क्वालिफिकेशन, जिसकी योग्यता आपके पास यहाँ पे पूरी कंप्लीट है। अब इसमें आप लोग यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे देखिए दो पोस्ट हैं, जैसे कि मैं आपको यहाँ पे बता भी चुका हूँ। सी एच ओ यहाँ पे लिखा है और यहाँ पे लिखा है सी सी एच। तो देखिए ऊपर वाली जो पोस्ट है जिसमें लिखा है सी एच ओ, तो इसमें आप लोगों से जो है सी सी एच का सर्टिफिकेट कोर्स आपके पास यहाँ पे होना चाहिए। सी सी एच सर्टिफिकेट कोर्स यहाँ पे कंपलसरी है यदि आप लोग इस पोस्ट को सिलेक्ट करेंगे। इसमें क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, Bsc Nursing के साथ आपके पास यहाँ पे सी सी एच का सर्टिफिकेट कोर्स होना चाहिए, या फिर पोस्ट बेसिक Bsc Nursing के साथ सी सी एच का सर्टिफिकेट कोर्स आपके पास यहाँ पे होना, ये आपको कंपलसरी यहाँ पे होना चाहिए। इसके बाद देखिए जो सेकंड नंबर पे पोस्ट है ये सी सी एच वाली, जिसमें लिखा है सी सी एच, तो इसमें आप लोगों से जो है किसी भी तरीके का सी सी एच सर्टिफिकेट आपसे नहीं मांगा जाएगा। इसमें सिंपल आपकी जो क्वालिफिकेशन है Bsc Nursing हो या फिर आपके पास GNM का डिप्लोमा हो या फिर आपके पास पोस्ट बेसिक Bsc Nursing हो या फिर आपके पास BAMS की डिग्री है, तो सिर्फ इसमें आप लोगों से इतनी ही क्वालिफिकेशन आप लोगों से इसमें यहाँ पे मांगी जा रही। अब देखिए इसमें डॉक्यूमेंट्स आप लोगों को यहाँ पे कौन-कौन से अलग-अलग यहाँ पे हो जाएंगे। तो देखिए जिसमें CCH का सर्टिफिकेट कोर्स है तो इसमें आप लोगों से CCH अप्लाई आपको यहाँ पे करना है। CCH का सर्टिफिकेट कोर्स इसमें अपलोड होगा और एक फॉर्मेट आपको नोटिफिकेशन में दिया गया है, तो इस पोस्ट के साथ वो फॉर्मेट आपको कॉलेज में जाके आपको बनवाना होगा। कॉलेज का सील सिग्नेचर लगेगा और वो फॉर्मेट जो है स्कैन होके इस फॉर्म में यहाँ पे अपलोड होगा। तो वो फॉर्मेट कहाँ मिलेगा और वो कहाँ पे अपलोड होगा, तो ये जानकारी जो है अभी मैं आपको इसमें आप पे बताऊंगा। और फिर मैं आपको जो है ऐसा करता हूँ, दोनों पोस्ट को मैं यहाँ पे एक एक करके सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले नंबर पे जो लिखा है कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर, यानी कि जिसमें आप लोगों से CCH का सर्टिफिकेट कोर्स मांगा जा रहा है, तो इस वाली पोस्ट को यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देखिए सिलेक्ट करते से ही यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन निकल के आएगी, देखिए सेंटर की रहेगी, सेंटर इजीली यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर लूँगा, कोई भी चार सेंटर हमको यहाँ पे सिलेक्ट करने हैं। क्वालिफिकेशन, तो क्वालिफिकेशन दो ही क्वालिफिकेशन इसमें निकल के आएंगी, Bsc Nursing की और पोस्ट बेसिक Bsc Nursing की। तो Bsc Nursing के साथ आपके पास यहाँ पे CCH होना चाहिए और पोस्ट बेसिक के साथ भी आपके पास यहाँ पे CCH आपके पास होना चाहिए। तो ये दो ही क्वालिफिकेशन आएगी, इन्हीं में आपको सिलेक्ट करनी है। तो बीएससी है तो बीएससी और पोस्ट बेसिक है तो आप लोग पोस्ट बेसिक सेलेक्ट करेंगे। तो बीएससी मैंने इसमें आप पे सिलेक्ट कर लिया आपको दिखाने के लिए। फिर देखिए दोस्तों आपको यहाँ पे तीन इन्फॉर्मेशन आपकी निकल के आएगी। ये अभी मैं CCH वाले कैंडिडेट्स के लिए बता रहा हूँ जिनके पास CCH का सर्टिफिकेट है। फिर अभी मैं आपको बिना CCH वाली भी जानकारी दूंगा। तो यहाँ पे देखिए जो CCH सर्टिफिकेट जिनके पास कैंडिडेट्स के पास यहाँ पे सर्टिफिकेट है, उनको यहाँ पे बोला गया है कि आपका इस वर्ष तक और या फिर इस वर्ष के बाद तक, हाँ, तो आपके पास ये इंटीग्रेटेड CCH सर्टिफिकेट बीएससी या फिर पोस्ट बेसिक Bsc Nursing के साथ आपके पास यहाँ पे होना चाहिए। ठीक है, तो Bsc Nursing 2016 बैच का यहाँ पे अलाउ किया गया है। इसके बाद के जितने भी बैचेस हैं वो भी अलाउ किए गए। और पोस्ट बेसिक जो है वो 2018 और 2018 के बाद वाले, तो ये CCH वाले इसमें अलाउ रहेंगे। बाद में इससे आपसे मध्य प्रदेश नर्सिंग काउंसिल का रजिस्ट्रेशन को लेकर जानकारी पूछी जाएगी। और यहाँ पे जिस फॉर्मेट की मैं आपसे यहाँ पे बात कर रहा था कि फॉर्मेट जो प्रिंसिपल के हाथों जो है आपको साइन करवाना है, वो फॉर्मेट बनवाना है, तो वो नर्सिंग कॉलेज का आपके पास यहाँ पे सर्टिफिकेट है या फिर नहीं है। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए वो अपलोड होगा, तो देखिए वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों देखिए ये नोटिफिकेशन है, नोटिफिकेशन में सबसे आखिर वाले पेज पे आ जाना है।
तो ये वाला फॉर्मेट है, ये आपको बनवाना होगा और ये सर्टिफिकेट जो है आपको अपने कॉलेज में जाके यहाँ पे ये आपको बनवाना है और यहाँ पे आपकी सारी डिटेल्स फिल की जाएंगी और यहाँ पे कॉलेज का सिग्नेचर और कॉलेज की सील यहाँ पे लगेगी और यहाँ पे आपकी डेट यहाँ पे भरी जाएगी। तो ये सर्टिफिकेट इस चीज़ का प्रूफ है कि आपने उस कॉलेज से CCH का सर्टिफिकेट कोर्स किया है Bsc Nursing के साथ या फिर पोस्ट बेसिक Bsc Nursing के साथ। और ये सर्टिफिकेट देखिए कहाँ लगेगा, तो दोस्तों ये सर्टिफिकेट जो है नीचे आपको यहाँ पे देखिए अपलोड करना होगा और यहाँ पे देखिए लिखा है अ, सबसे लास्ट वाला ये जो सेक्शन है यहाँ पे ये वाला फॉर्मेट आपको यहाँ पे अपलोड करना होगा जो आप लोग अपने कॉलेज से बनवाएंगे। तो ये CCH certificate candidates के बारे में इंफॉर्मेशन दी। और अब देखिए ये वाली पोस्ट भी मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ जिसमें सिंपल बीएससी मांगी जा रही, सिंपल जीएनएम मांगी जा रही, सिंपल पोस्ट बेसिक और यहाँ पे बीएएमएस। तो इस वाली पोस्ट को यहाँ पे मैंने सेलेक्ट कर लिया। तो इसको सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे सेंटर्स हैं तो इजीली हम लोग इस सेंटर को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। और यहाँ पे क्वालिफिकेशन है तो क्वालिफिकेशन में देखिए चार क्वालिफिकेशन आएंगी, BSc, post basic, GNM और बीएएमएस। तो जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है तो सिंपल तौर पे मैं यहाँ पे जीएनएम सेलेक्ट कर लेता हूँ। फिर देखिए यहाँ पे सिर्फ दो ही जानकारी मिलेगी। यहाँ पे CCH के वाले कॉलम हट गए जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताए थे। सिर्फ इसमें क्वालिफिकेशन के बारे में पूछा जा रहा कि आप लोग पास हैं या फिर नहीं हैं। और जो BSc, GNM, post basic, BAMS, तो ये आपके पास पूर्ण, पूर्ण कंप्लीट है या फिर नहीं, रजिस्ट्रेशन है या फिर नहीं, तो इसके बारे में इंफॉर्मेशन पूछी जाएगी। और यहाँ पे दोस्तों देखिए आपको सिर्फ रजिस्ट्रेशन ही आपको इसमें आप पे अपलोड करना है और बाकी के जितने भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं वो भी इसमें आप पे अपलोड होंगे। तो दोनों इन्फॉर्मेशन जो है मैंने आपको यहाँ पे दी। आ, कौन सी CCH वाली Vacancy है। देखिए आप लोग नाम पे नहीं जाइएगा कि सीएचओ लिखा है तो ये सीएचओ वाली Vacancy है। ये जो सीएचओ लिखा है इसमें आपसे CCH का सर्टिफिकेट आपसे इसमें यहाँ पे मांगा जा रहा है। यहाँ पे देखिए लिखा है CCH, तो सब लोग सोचेंगे कि ये CCH वाली Vacancy है, जबकि ये CCH certificate वाली Vacancy नहीं है। तो इस चीज़ से भी आप लोग यहाँ पे इसको हाईलाइटेड रखिए, जिसमें लिखा है मीन्स जो चीज़ लिखी है वो नहीं है। इस चीज़ से आपको यहाँ पे अंदाज़ा यहाँ पे होना चाहिए। काफ़ी कैंडिडेट्स ने यहाँ पे ये मिस्टेक की है और काफ़ी कैंडिडेट्स को यहाँ पे फॉर्म गलत यहाँ पे यहाँ पे फिल हो गए। और सिर्फ यही चीज़, सिर्फ इसी मिस्टेक को लेकर इस पूरी Vacancy का कंपटीशन जो है इधर से उधर हो जाएगा। मीन्स सीएचओ से बिना CCH वाली में और CCH से सीएचओ वाली में, इसी में कन्वर्ट यहाँ पे हो जाएगा। आप लोग बाद में भी देख लेना जब इसकी यहाँ पे मेरिट लिस्ट बनेगी।
तो किसी के लिए ये अच्छा हुआ कि उस वाली पोस्ट से कम फॉर्म फिलअप उसको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, है ना। और किसी के लिए ये बुरा हुआ कि उसने उस क्वालिफ़िकेशन से अप्लाई नहीं किया जो उस कैंडिडेट के पास अवेलेबल है। तो ये इस चीज़ को लेकर काफ़ी आपके सिलेक्शन को लेकर आपके यहाँ पे मैटर करेगी। ये बहुत ही बढ़िया सुनहरा अवसर मैं यहाँ पे मैं कहूँगा, ग्रेट अपॉर्चुनिटी, बढ़िया एक तरीके का अवसर है इस बार सिलेक्शन लेने के लिए, क्योंकि सेवेंटी परसेंट कैंडिडेट्स के जो है फॉर्म यहाँ पे गलत फिलअप हो गए, सिर्फ इसी चीज़ को लेकर कि उन्होंने यहाँ पे देखा दुकान पे जाकर यहाँ पे सी एच ओ लिखा है तो इसी में यहाँ पे फिल कर दें, जबकि इसमें आपसे सी सी एच का सर्टिफिकेट कोर्स आपसे मांगा जा रहा है। यहाँ पे लिखा है सी सी एच, तो इसको यहाँ पे किसी ने भी अप्लाई नहीं किया और इसमें जो है आपसे सी सी एच का सर्टिफिकेट कोर्स नहीं मांगा जा रहा है। तो इस चीज़ को केयरफुली आपको यहाँ पे ध्यान देना चाहिए। तो जो भी इन्फॉर्मेशन थी आपके साथ कवर की, वीडियो को लाइक करना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, आगे कोई भी जानकारी आपसे ना छूटे। वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक कर लें। Thank you so much.